Hello friends, welcome back to my channel Target MNS, targeting MNS 2022। So अभी आप लोगों को पता होगा यूनियन बजट आया है इस साल का 2022-23 का। तो उसके जो हाइलाइट्स है या की पॉइंट्स है which is important from your exam point of view, पूरा एक्सप्लेन किया हुआ है यहाँ पे एंड कहाँ से एमसीक्यूज आएंगे बस उन्हीं पॉइंट्स को उठाया हुआ है, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है। So without wasting any time start करते हैं यूनियन बजट 2022-23 full details. Okay, so first आपसे स्टैटिक जो क्वेश्चन पूछा जा सकता है रिलेटेड टू बजट कि इंडिया का पहला बजट, इंडियाज फर्स्ट बजट कब आया था। तो इंडिया का पहला बजट 1860 अप्रैल 7 को इंट्रोड्यूस किया गया था। किसने इंट्रोड्यूस किया था, किसने रिप्रेजेंट किया था? जेम्स विल्सन ने रिप्रेजेंट किया था इंडिया का पहला बजट, ठीक है। ये ईस्ट इंडिया कंपनी से थे एंड ये स्कॉटिश यानी कि स्कॉटलैंड से थे, इकोनॉमिस्ट एंड पॉलिटिशियन थे स्कॉटिश, ठीक है। एंड इन्होंने प्रेजेंट किया था ब्रिटिश क्राउन के सामने, ठीक है। तो इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन पहला कि कब हुआ पहला बजट इंडिया का, ठीक है। ये बिफोर इंडिपेंडेंस की बात है। अगर आपसे पूछेंगे इंडिया का पहला बजट तो आप यही बोलेंगे अप्रैल 7 1860, इंडिपेंडेंस से पहले, by James Wilson. James Wilson East India Company से जुड़े हुए थे एंड ये स्कॉटलैंड के इकोनॉमिस्ट एंड पॉलिटिशियन थे। इन्होंने किनके सामने प्रेजेंट किया था? ब्रिटिश क्राउन के सामने प्रेजेंट किया था। तो यहाँ से एमसीक्यूज बनते हैं। आगे चलते हैं, independent India first budget. India की आज़ादी के पहले हमने देखा कि 1860 में पहला बजट उन्होंने पेश किया था जेम्स विल्सन ने, बट आफ्टर इंडिपेंडेंस, आज़ादी के बाद 1947 में इंडिया का पहला बजट आया था इन नवंबर 26, ठीक है। नवंबर 26 1947 इंपॉर्टेंट डेट है, इसे मार्क कर लेंगे। इस दिन इंडिया का, इंडिपेंडेंट इंडिया का पहला बजट आया था। एंड इन्हें, इसको किसने, अ, रिप्रेजेंट किया था? तो हमारे पहले फाइनेंस मिनिस्टर कौन है? That is R K Shanmukham Chetty, ठीक है। तो आर के शनमुखम चेट्टी हमारे पहले फाइनेंस मिनिस्टर थे। इन्होंने ऑन नवंबर 26 1947 इंडिपेंडेंट इंडिया का पहला बजट रिप्रेजेंट किया था। So don't be confused between India's first budget and independence India first budget. Okay, next की पॉइंट पे चलते हैं। ऐसी पहली महिला का नाम बताइए जिन्होंने बजट को एक्सप्लेन किया हो और we can say represent किया हो, first women to present budget, वो है इंदिरा गांधी। इंदिरा गांधी थी जिन्होंने पहला बजट, मतलब कह सकते हैं फीमेल्स में पहली थी जिन्होंने बजट को रिप्रेजेंट किया था, ठीक है। एंड उसके बाद जो है that is Nirmala Sitharaman है जो रिप्रेजेंट कर रही हैं। क्वेश्चन ये बनेगा, निर्मला सीतारमन जी ने पहले बार कब बजट को you know represent किया था, कब रिप्रेजेंट किया था? 2019 में निर्मला सीतारमन जी ने पहली बार बजट को रिप्रेजेंट किया था एंड इस बार का मिला के this is her fourth time, this is her fourth time, इन्होंने चार बार, चार बार इन्होंने रिप्रेजेंट कर दिया है बजट को, ठीक है। कितने बार? चार बार। और पहली बार कब किया था? 2019 में, ठीक है। तो इम्पॉर्टेंट है कि पहली women to present budget Indira Gandhi and first finance minister to present budget four times, तो Nirmala Sitharaman first time in 2019 she represented the budget. Okay, next longest budget speech. आपको पता है जो बजट होता है उसमें तीन इंपॉर्टेंट चीज़ें बताई जाती है। पहला ये आपको बताया जाएगा कि हमने इससे पहले क्या किया था, पहले बहुत जो पहले का बजट आया उसमें हमने क्या किया था, हाँ जो लास्ट हमने बजट इंट्रोड्यूस किया उसमें हमने क्या किया, और आगे जो बजट आज हम बताएँगे वो बताते हैं, ठीक है। तो हमारे लिए उसमें से कौन सा इंपॉर्टेंट होता है जो आज जो बताया जाएगा कि आगे क्या होने वाला है, फ्यूचर में क्या चीज़ें चेंजेस होंगी, तो हम उस पर ही फोकस करते हैं। बाकी के दो पॉइंट्स पे उसमें कुछ भी फोकस करने वाला नहीं होता because वो प्रीवियस ईयर का ही थिंग होता है, ठीक है। तो इसमें स्पीच दी जाती है, तो लॉन्गेस्ट बजट स्पीच जो है निर्मला सीतारमन ने दी थी एंड इनका रिकॉर्ड बनाया था two hours forty two minutes. Important है, two hours forty two minutes इन्होंने स्पीच दिया था। कौन से ईयर का बजट? दैट इज 2020 का बजट, ठीक है। फरवरी 2020 को जब बजट आया था 2020-21 का फाइनेंशियल ईयर का, तो उस टाइम पे इनका जो स्पीच था सबसे लॉन्गेस्ट बजट स्पीच था। कितने देर का? Two hours forty two minutes का। किसने रिप्रेजेंट किया था, किसने डिलीवर किया था? सीतारमन जी ने, निर्मला सीतारमन जी। ओके, एंड इस साल क्या इंपॉर्टेंट है बजट स्पीच में? इस साल ये इंपॉर्टेंट है कि शॉर्टेस्ट बजट स्पीच रहा है इस साल का, इस साल का शॉर्टेस्ट बजट स्पीच रहा है, ठीक है, 2022-23 में, ठीक है। एंड ये भी सीतारमन जी ने ही डिलीवर किया है, तो पर्सन चेंज नहीं हुए हैं, but the timings two hours forty two minutes important है। Longest budget speech 2020 and shortest budget speech 2022। Okay, next according to IMF, IMF क्या है? इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है पूछा जा सकता है आपसे, that is in Washington DC. कहाँ है? वॉशिंगटन डीसी। वॉशिंगटन डीसी आपके स्विट्जरलैंड, ठीक है। तो आईएमएफ पता है आपको बहुत सारी ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस है जो इंडिया की जीडीपी को you know represent करती हैं, अनुमान लगाती कि इतनी जीडीपी है, ठीक है। एंड हर मंथ और we can say two to three months पे चेंज करती रहती है ऑर्गेनाइजेशंस अपनी जीडीपी। तो अकॉर्डिंग टू आईएमएफ इंडिया की जो जीडीपी रहने वाली है इस साल वो 9% रहने वाली है। But Nirmala Sitharaman ji, our finance minister, present finance minister, according to her India की अभी बजट में उन्होंने बताया है कि जीडीपी 9.27% रहने वाली है। ये एमसीक्यू में पूछा जा सकता है कि आईएमएफ के अकॉर्डिंग 9% है एंड इंडिया के बजट के अकॉर्डिंग 9.27 परसेंट रहने वाली है जीडीपी इंडिया की दिस ईयर ओके आगे 2022 में जो नया बजट आया है, उसमें कितने सेक्टर्स पे फोकस किया गया है? टोटल कितने सेक्टर्स पे फोकस किया गया है? तो सेवन सेक्टर्स पे फोकस किया गया है। डायरेक्ट एमसीक्यू बन सकता है यहाँ से। 2022 new budget will focus on how many sectors? Total seven sectors. और सेक्टर्स वही है, जैसे कि रोडवेज हो गया, क्लाइमेट हो गया, फ़ूड, वाटर कंजर्वेशन, इन सब चीज़ों पे ऐसे टोटल मिला के सेवन सेक्टर्स है। आपको नंबर ऑफ़ सेक्टर्स याद रखने कितने? सेवन, ठीक है। ना प्रायोरिटी किस चीज़ को दी गई है बजट 2022 में? सबसे इंपॉर्टेंट प्रायोरिटी पीएम गति शक्ति योजना को दी गई है। पीएम गति शक्ति योजना 2021 में लॉन्च हुआ था, ठीक है, इसको एक साल हो गए। इसमें हुआ क्या था, पीएम गति शक्ति योजना क्यों लॉन्च किया गया था कि हम जानते हैं इंडिया एक डेवलपिंग कंट्री है, तो इंडिया की इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करने के लिए, इंडिया के इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करने के लिए पीएम गति शक्ति योजना लॉन्च किया गया था। और उसमें किन किन चीज़ों पे you know focus किया जाएगा वो भी बताया गया था कब, 2021 में। तो 2022 में बजट में क्या बोला गया है सब पीएम गति योजना के बारे में? तो इन्होंने बोला कि जो पीएम गति शक्ति योजना हमने लॉन्च किया था उसमें हम कुछ और चीज़ें भी ऐड करेंगे, जैसे कि इंडिया का इंफ्रास्ट्रक्चर तो डेवलप करेंगे ही, बट उसमें हम इन्वायरमेंट का भी ध्यान रखेंगे, इको फ्रेंडली तरीके से करेंगे एंड ई व्हीकल्स पर भी फोकस करेंगे। इन्होंने ये भी कहा कि 2022 तक इनका टारगेट है कि दिसंबर 2022 तक 80% व्हीकल्स जो है इंडिया में वो कैसे हो जाएंगे, ई व्हीकल्स हो जाएंगे। This is something very tough target, but ऐसा कहा गया कि 2022 तक जो इंडिया है उसमें 80% व्हीकल्स ई व्हीकल्स कर दिए जाएंगे ताकि इको फ्रेंडली इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप हो सके, ठीक है। इंडिया का योजना है एक और Vande Bharat, this is related to something railways, ठीक है। इस वंदे भारत योजना को ट्रेन 18 के नाम से भी जाना जाता है। तो इसमें क्या चेंजेस आए हैं, इस योजना में ये चेंजेस आए हैं कि इसे, इस योजना के अंतर्गत आगे के तीन साल में, आगे जो तीन साल आने वाले हैं उसमें 400 ट्रेन्स को इंट्रोड्यूस किया जाएगा। How many trains? 400 trains को इंट्रोड्यूस किया जाएगा। एंड इसमें एक और बात कही गई है कि ट्रेन्स में ऐसे सेंसर पावर्स दैट टेक्नोलॉजी ऐसी लगाई जाएगी। फॉर एग्जांपल, अगर ये आपकी रेलवे ट्रैक है और यहाँ से अगर कोई ट्रेन आ रही है इस साइड और यहाँ से कोई ट्रेन आ रही है इस साइड, तो ऐसी टेक्नोलॉजी लगाई जाएगी कि एक सर्टेन पॉइंट पे जब पता चल जाए कि सामने ट्रेन है तो एक सर्टेन डिस्टेंस पे वो ट्रेन ऑटोमेटिकली स्टॉप हो जाएगी, ताकि हम ऑटोमेटिकली किसी भी एक्सीडेंट को you know prevent कर सके, ठीक है। तो ऐसा भी कहा गया है, ऐसी टेक्नोलॉजी भी लाई जाएगी। अभी इसे कितना टाइम लगता है नो वन नोज, ठीक है, बट ऐसा कहा गया है। कितनी ट्रेन्स आएंगी? 400 ट्रेन्स आएंगी नेक्स्ट 3 इयर्स में। पहला MCQ 400 trains, next MCQ, अ, आगे के 3 साल में आएगी, वंदे भारत के अंतर्गत आएगी। एंड वंदे भारत योजना का दूसरा नाम क्या है? Train 18। This is the third most important MCQ. Next, one station one product will be popularised. हर एक स्टेशन पे एक प्रोडक्ट को पॉपुलराइज किया जाएगा, ठीक है, ताकि हमारे कल्चर्स को बढ़ावा दिया जा सके। जो भी फेमस चीज़ें हैं, फॉर एग्जांपल उस स्टेट में, उस डिस्ट्रिक्ट में जो भी फेमस चीज़ है, उस स्टेशन पे उस प्रोडक्ट को पॉपुलराइज किया जाएगा, ये भी कहा गया है अंडर रेलवेज, ठीक है। आगे चलते हैं अमृत काल, वेरी इंपॉर्टेंट, यहाँ से तो 110% क्वेश्चन बनने वाला है। अमृत काल क्या है? एज we know कि हम लोग सेलिब्रेट कर रहे हैं आज़ादी के अमृत महोत्सव, ठीक है। अभी 75 इयर्स हो गए, आगे जब है 100 इयर्स हो जाएगा, ठीक है, तो 25 इयर्स का गैप है बीच में, 75 टू 100, 25 इयर्स का गैप है। तो इन्होंने 25 इयर्स की प्लानिंग कर ली है, ठीक है, आगे के 25 इयर्स की प्लानिंग कर ली है और उसे ही इन्होंने क्या बोला है, अमृत काल के नाम से बुलाया है। इन्होंने बोला है कि इसमें हमारे 4 गोल्स हैं, 4 इंपॉर्टेंट गोल्स हैं एंड बहुत टफ गोल्स हैं, हम इसे 25 इयर्स में कंप्लीट करने वाले हैं। पहला गोल इन्होंने बोला focus on growth of all inclusive welfare, सब चीज़ों पे फोकस किया जाएगा, हर एक सेक्टर में ग्रोथ पे फोकस किया जाएगा, ठीक है, कभी भी नीचे की तरफ नहीं गिरेगा किसी भी सेक्टर का रेट, हमेशा ग्रोथ पर ध्यान दिया जाएगा। दूसरा, क्लाइमेट एक्शंस पे इन्होंने बात की है। फॉर एग्जांपल रामसर साइट्स, कोई भी कंजर्वेशन साइट्स हो या फिर कोई भी climate related problems, ozone depletion हो रहा है, इतना ज़्यादा पोल्यूशन हो रहा है, उन सबको बचाने के तरीके, ठीक है। तो दिस इज क्लाइमेट एक्शंस पे वर्क किया जाएगा। 25 ईयर्स में पूरा इन-, जो अपना इंफ्रास्ट्रक्चर इंडिया का उसे डेवलप किया जाएगा। रिकवरी ऑफ द इकोनॉमी, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है because this is related to Covid, क्योंकि हम जानते हैं कि कोविड की वजह से अपना जो देश है वो बहुत पीछे इकोनॉमिक में, इकोनॉमिक कंडीशंस में बहुत पीछे जा चुका है, ठीक है। एज वी नो कि बहुत ज़्यादा you know, अ, बेरोज़गारी हो गई है, जॉब्स नहीं मिल रहे हैं, तो उससे रिलेटेड है कि हम अपनी इकोनॉमी या फिर इकोनॉमिक सिचुएशंस को रिकवर करेंगे, पहले जैसा बनाएंगे और इवन पहले से बेहतर बनाएंगे इन दिस दीज आगे के आने वाले 25 इयर्स में, ठीक है। एंड लास्ट पीएम गति शक्ति तो इन्होंने डाला ही अमृतकाल में, जिसमें इंडिया का इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप किया जाएगा। किसको डेवलप किया जाएगा? इंडिया के इंफ्रास्ट्रक्चर को, कि हर जगह रोड्स हो, हर जगह you know कनेक्टिविटी हो, हर जगह जैसे कि दिल्लीज़ में या फिर मुंबई जैसे मेट्रो सिटीज़ है वहाँ पे जो चीज़ें प्रोवाइड की गई हैं, वैसे ही बाकी सारे स्टेट्स में जो बॉर्डर एरियाज़ है वहाँ पे कनेक्टिविटी नहीं प्रोवाइड होती है, तो वहाँ पे भी ऐसी ही चीज़ें प्रोवाइड की जा सके अंडर पीएम गति शक्ति, ठीक है। Now government to introduce digital rupee using blockchain technology. ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि गवर्नमेंट ने ये तो बोला कि क्रिप्टो करेंसी वगैरह हम नहीं अपनाने वाले, इसे हम लॉन्च नहीं करने वाले हैं, ठीक है, लॉन्च नहीं करने वाले क्रिप्टो करेंसी को, बट गवर्नमेंट जो है अपनी खुद की डिजिटल रुपीस, डिजिटल करेंसी को लॉन्च करेगा एंड इसकी पूरी की पूरी जितनी भी चीज़ें हैं वो किसे दे दी गई हैं, आरबीआई को, ठीक है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी दे दी गई है कि वो ये काम करेंगे एंड किसके हेल्प से, ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के हेल्प से वो ये काम करेंगे। मतलब इंडिया की खुद की एक डिजिटल करेंसी होगी, डिजिटल रूपी होगी, ठीक है। दूसरा इन्होंने बोला टैक्स रिलेटेड बात कि जितने भी सेंट्रल एंड स्टेट गवर्नमेंट के एम्प्लॉयज़ हैं, ठीक है, जितने भी सेंट्रल एंड स्टेट गवर्नमेंट के एम्प्लॉयज़ हैं उनकी उनकी जो टैक्स डिडक्शन लिमिट है वो पहले टेन परसेंट थी, ठीक है, तो अब उसे इंक्रीज़ करके इन्होंने फोर्टीन परसेंट कर दिया है। पहले टेन परसेंट थी इनकी टैक्स डिडक्शन लिमिट, अब फोर्टीन परसेंट कर दिया है। नेक्स्ट इन्होंने बहुत अच्छी बात की है, ये वाली अच्छी नहीं है but something which is very important कि इनकम, अगर आप क्रिप्टो करेंसी पर अपना काम करना चाहते हो या फिर अगर आप अपना इनकम क्रिप्टो करेंसी में ले रहे हो, आप कमा रहे हो क्रिप्टो करेंसी से, नो प्रॉब्लम, आप कमाओ, बट उसके लिए अगर आपके बैंक में या फिर आपको आपके पास ट्रांसफ़र होते हैं क्रिप्टो करेंसी तो आपको थर्टी परसेंट टैक्स देना होगा। कितना टैक्स देना होगा? थर्टी परसेंट। और अगर आप फिर कहीं और ट्रांजैक्शन करते हो उस क्रिप्टो करेंसी को तो फिर वन परसेंट और टैक्स देना पड़ेगा। टोटल थर्टी वन परसेंट टैक्स आपको देना पड़ेगा अगर आप क्रिप्टो करेंसी पे खेल रहे हो, ठीक है। अगर आप अभी क्रिप्टो करेंसी पे you know अपना इनकम ले रहे हो तो आपको टोटल थर्टी वन परसेंट जो है टैक्स देना पड़ेगा। Thirty percent that you are keeping that and one percent for transaction, okay. Next बात जीएसटी, आपको पता है GST that is goods and service tax, ठीक है, ये जो हर मंथ आती है, तो जनवरी अभी की जो जनवरी 2022 की जो जीएसटी कलेक्शन हुआ है तो this is the highest since the inception of the tax. जब से टैक्स वसूला जा रहा है तब से हाईएस्ट है, ठीक है। कितना ज़्यादा जीएसटी आया है जनवरी में, that is you know one lakh forty thousand nine eighty six hundred crore rupees tax GST इतना कलेक्ट हुआ है हमारे कंट्री में in the month of January. Very important क्योंकि ये हाईएस्ट अभी तक का टैक्स कलेक्शन हुआ है, हाईएस्ट जीएसटी कलेक्शन हुआ है अभी तक का, ठीक है।
Now next, border villages with sparse population with limited connectivity will be covered under new Vibrant Villages program. New Vibrant Villages program launch किए गए हैं। इसमें क्या है, ऐसे स्टेट्स फॉर एग्जांपल राजस्थान, गुजरात या फिर नॉर्थ ईस्ट में मेघालय, मिजोरम, ये सारे ऐसे स्टेट्स हैं कि यहाँ पे अभी तक पॉप you know properly trains की भी कनेक्टिविटी नहीं है, वहाँ पे जाना मुश्किल है और वी कैन से वहाँ पे उतने अच्छे से हर चीज़ें, हर सप्लाई, इलेक्ट्रिसिटी, ये सब सप्लाई नहीं हो पाता है, ठीक है। आज के टाइम में भी वहाँ पे ये सिचुएशन है। तो ऐसे जो बॉर्डर विलेजेस है, जो बॉर्डर्स पे पड़ते हैं इंडिया के, तो वहाँ पे जो है कनेक्टिविटी प्रोवाइड की जाएगी, रोडवेज़ अच्छे किए जाएँगे, रोडवेज़ अच्छे किए जाएँगे, एयरपोर्ट्स का डेवलपमेंट किया जाएगा, ट्रेन्स की कनेक्टिविटी कराई जाएगी, इलेक्ट्रिसिटी वहाँ पे प्रोवाइड कराया जाएगा, education to the people, to the youth, to the womens, girls वहाँ प्रोवाइड किया जाएगा एट बॉर्डर विलेजेस, ठीक है। तो ये under scheme new vibrant village programmes के अंडर लाया जाएगा, ये बजट 2022 में इंपॉर्टेंट पॉइंट बोला गया है, ठीक है। नेक्स्ट, वी आर मार्किंग आज़ादी का अमृत महोत्सव। जैसा कि मैंने बोला आज़ादी का अमृत महोत्सव होने वाला है, तो दो चीज़ों पे फोकस किया जाएगा। कौन सी दो चीज़ें हैं कि प्राइवेट एंड पब्लिक इन्वेस्टमेंट्स एक तो, ठीक है, प्राइवेट एंड पब्लिक में जो इन्वेस्टमेंट्स है ये अगेन पीएम गति शक्ति योजना के अंदर आएगा कि कैसे कंपनीज को, कैसे प्राइवेट एंड पब्लिक इन्वेस्टमेंट्स को कनेक्ट किया जा सके, ठीक है। और एक है प्रमोटिंग डिजिटल इकोनॉमी। हमारी इकोनॉमी इतनी वीक हो गई है कि उसको तो रिकवर करना ही है 25 इयर्स में, बट स्टिल जो डिजिटल इकोनॉमी है उसे भी इंक्रीज करना है। इंडिया बहुत कुछ आजकल जितने वर्क्स है डिजिटली करने की कोशिश कर रहा है, ठीक है। सो डिजिटली भी इकोनॉमी को प्रमोट करना है, इंक्रीज करना है। इन्होंने एक और बात कही कि 75 डिजिटल बैंकिंग यूनिट्स, इसके अंतर्गत प्रमोटिंग डिजिटल इकोनॉमी के अंतर्गत इन्होंने बोला है कि 75 डिजिटल बैंकिंग यूनिट्स 75 डिस्ट्रिक्ट्स में लॉन्च किए जाएँगे, ठीक है। यानी कि 75 डिस्ट्रिक्ट्स में सेटअप किया जाएगा आपका डिजिटल बैंकिंग यूनिट्स, और वो कितने 75, यानी हर एक डिस्ट्रिक्ट में एक यूनिट सेटल किया जाएगा, ठीक है। This is to promote digital economy, important है ये वाला पॉइंट, ओके, यहाँ से एमसीक्यू फॉर्म हो सकता है। नेक्स्ट फॉर वुमेन, अच्छा वुमेन्स के लिए क्या किया गया, कुछ न्यू नहीं है। वुमेन्स के लिए बोला कि हमारे गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है, मतलब पहले ही लॉन्च किया है। क्या लॉन्च किया है, मिशन सखी लॉन्च किया है, हम जानते हैं मिशन सखी पहले लॉन्च हो गया, मिशन वात्सल्य पहले लॉन्च हो गया, पोषण 2.0 पहले लॉन्च हो गया। तो ये सब चीज़ें लॉन्च हो चुकी हैं फॉर वुमेन्स, इन्होंने बताया। और इन्होंने ये भी बोला कि हम इस पर और you know अच्छे से फोकस करेंगे और अच्छा काम करेंगे इन तीनों के तीनों प्रोग्राम्स में। बट इन्होंने ये नहीं बोला कि कितना इन्वेस्ट करेंगे, कितने You know जब हर जगह एक फिगर देते हैं ना कि इतना इन्वेस्टमेंट इतने करोड़ इसमें इन्वेस्ट किए, तो यहाँ पे इन्होंने ऐसा कुछ नहीं बताया कि किसमें कितना इन्वेस्ट करेंगे, बट they said कि इसमें इन्वेस्ट और किया जाएगा, इसे और डेवलप किया जाएगा और बेटर बनाया जाएगा ताकि हम ये वुमेंस का जो डेवलपमेंट है उसे फास्ट कर सके, उसे प्रमोट कर सके। Next, for mental health counselling इन्होंने national tele mental health programme को लॉन्च करने की बात कही है। इन्होंने कहा है कि जो national tele mental health programme क्या है कि जो ड्रोन से है आपके पास मेडिसिन्स पहुंचाई जाएंगी, ठीक है, with the help of drones, बहुत ज़्यादा काम किया जाएगा ड्रोन्स की हेल्प से, आपके मेंटल हेल्थ की काउंसलिंग की जाएगी, डिफरेंट डिफरेंट ऐप्स ऐसे लॉन्च किए जाएंगे जिससे आपकी मेंटल हेल्थ की काउंसलिंग हो सके, कोई भी अकेला नहीं है, राइट, ये बात इन्होंने कही है। Next, one class one TV channel, आपको पता है ये पहले से लॉन्च हो रखा है कि one class one TV channel, total 12 TV channels ऐसी लॉन्च किया गया था जिसमें regional language, for example Kannada, Tamil या तेलुगु, ऐसे हार्ड लैंग्वेजेस जो होते हैं, टफ लैंग्वेजेस, इन्हें पढ़ाया जा रहा था, रीजनल लैंग्वेजेस को प्रमोट किया जा रहा था, इंडिया अपनी कल्चर को प्रमोट कर रही थी, but only on 12 TV channels. तो अब इसे बढ़ा के 12 से 200 टीवी चैनल्स कर दिया जाएगा। अब 200 टीवी चैनल्स पे रीजनल लैंग्वेजेस को रिप्रेजेंट किया जाएगा। और ये कौन से प्रोग्राम के अंडर में आता है? E Vidya programme, very important, e Vidya programme के अंडर में आता है। 200 टीवी चैनल्स लॉन्च होंगे, पहले 12 थे, अब 200, एंड ये रीजनल लैंग्वेजेस के लिए लॉन्च किए जाएंगे। हर एक क्लास एक टीवी चैनल, अगर उस चैनल पे तेलुगु पढ़ा रहे हैं तो वो 24/7 आपको तेलुगु ही पढ़ाएंगे, particular channel for a particular regional language, ठीक है, ये बात कही गई है, ये इंपॉर्टेंट है। कितने टीवी चैनल्स? 200 टीवी चैनल्स, और प्रोग्राम का नाम ई विद्या प्रोग्राम। नेक्स्ट पे चलते हैं, स्पोर्ट्स बजट। इसमें क्या कहा गया है? ये अभी तक का हाईएस्ट एवर स्पोर्ट्स बजट है। क्यों? क्योंकि स्पोर्ट्स में बहुत ज़्यादा यहाँ पे एलोकेशन दे रहे हैं ये लोग। 2022-23 बजट में इन्होंने कहा कि हम 3062.60 करोड़ रुपीस इन्वेस्ट करेंगे स्पोर्ट्स बजट में, ठीक है। एंड ये अंडर खेलो इंडिया योजना में लॉन्च किया जाएगा। जो भी इंडिया में जो भी ऐसे स्पोर्ट्स रिलेटेड योजनाएं हैं उनमें दिया जाएगा इतने करोड़ रुपीस, ठीक है। यहाँ पे हम स्पोर्ट्स को इस तरीके से प्रमोट करेंगे। तो इम्पॉर्टेंट यहाँ पे क्या है कि अभी तक का ये हाईएस्ट है, हाईएस्ट स्पोर्ट्स बजट एलोकेशन है। और आपसे अमाउंट भी पूछा जा सकता है, that is 3062.60 crore rupees, ठीक है।
एंड अंडर कौन सी योजना? खेलो इंडिया योजना। नेक्स्ट पीएम आवास योजना। एज we know इसमें क्या नया कहा गया है? पीएम आवास योजना तो पहले ही लॉन्च हो चुकी है, ठीक है। लेकिन पीएम आवास योजना का जो टारगेट था कब तक का था? 2022 तक का था, ठीक है। इस बार क्या नया किया है इन्होंने, टारगेट चेंज अभी तक नहीं किया है। इन्होंने अभी तक टारगेट 2022 ही रखा है कि दिसंबर 2022 तक हम टारगेट अचीव कर लेंगे पीएस आवास योजना का। बट कितने हाउसेस बनाने हैं? 80 लाख हाउसेस बनाने हैं, 80 लाख हाउसेस बनाने हैं अंडर पीएम आवास योजना। ये नई बात कही गई है 2022-23 बजट में। कितने lakh? 80 lakh. MCQ point of view से इम्पॉर्टेंट। नेक्स्ट, यहाँ पे आपका ये तीनों जो है बहुत इंपॉर्टेंट बन सकता है कि पहला पेपरलेस बजट कब आया था? तो पहला पेपरलेस बजट 2021-22 यानी कि लास्ट ईयर का जो बजट था वो पहला पेपरलेस बजट था, ठीक है। अच्छा, हम लोग जो ये बजट बजट बोल रहे हैं तो क्या इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में ये इसको रखा गया है? नहीं, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में बजट नाम का कोई वर्ड ही नहीं है, ठीक है। बजट वर्ड ही नहीं है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में। इसे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट के नाम से जाना जाता है, जिसे वन वर्ड बजट दे दिया गया है, ठीक है। एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट के नाम से जाना जाता है। अंडर आर्टिकल 112 बजट आता है। बजट यानी कि एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट आर्टिकल 112 के अंडर में आता है, ठीक है। Next point, Ken Betwa link programme. ये जवाहरलाल नेहरू जी के टाइम से ये प्रोग्राम है, लॉन्च हुआ था। केन बेतवा को लिंक करना है दोनों रिवर्स को, ठीक है, मध्य प्रदेश के पास से ये निकलती हैं। तो हुआ क्या, ये अभी तक लिंक नहीं हो पाया। इन्होंने नया इसमें क्या कहा, इन्होंने ये कहा कि हम तो पहले सिर्फ लिंक कर रहे थे, अब इसमें हम 1400 करोड़ रुपीस और एक्स्ट्रा लगा देंगे इनके इसके इन्वेस्टमेंट में, एंड इसे कंप्लीट किया जाएगा जल्दी से जल्दी। प्लस इसमें बहुत सारे जो हैं आपके you know जो we can say hydro electric dams जो प्रोड्यूस किए जाते हैं, hydro electric power stations produce किए जाते हैं, वो भी प्रोड्यूस किया जाएगा under Ken Betwa link programme. मतलब और एक्स्ट्रा काम किया जाएगा साथ में। एंड इन्वेस्टमेंट रुपी बढ़ा दिया है, पहले जितना था उसमें 1400 करोड़ रुपीज़ ऐड कर दिया है। तो ये इंपॉर्टेंट है, ये हर you know हर बार केन बेतवा रिलेटेड प्रोग्राम से एक क्वेश्चन आता ही है, तो ये इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट, ये बहुत अच्छा है पीएम डिवाइन स्कीम। ये एक नया स्कीम है जो लॉन्च किया गया है, क्योंकि बाकी जो हमने स्कीम्स देखे पीएस पीएम आवास योजना वो पुराना ही है, उसमें नया क्या था कि 80 लाख हाउसेज होंगे। या फिर हमने देखा एक और पीएम गति शक्ति योजना, ये भी पुराना ही है, इसमें थोड़ा और वर्क किया जाएगा, ठीक है। नया क्या है यहाँ पे? पीएम डिवाइन योजना। तो पीएम डिवाइन योजना का फुल फॉर्म क्या है? प्राइम मिनिस्टर डीईवी से हो जाएगा डेवलपमेंट, आई से हो जाएगा इनिशिएटिव फॉर, एन ई से हो जाएगा नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स, ठीक है। नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स को डेवलपमेंट, डेवलप करने की बात की गई है। इन्होंने बोला है in Union Budget 2022-23, a new scheme PM Development Initiative for North East was announced by Union Ministers for Finance and Corporate Affairs. इन्होंने बोला है जो ऐसे प्लेसेस हैं मेघालय, मिजोरम, अगेन इन सारी जो स्टेट्स हैं जो नॉर्थ ईस्ट में आपकी पड़ती, इन सब पे ध्यान दिया जाएगा, इन्हें डेवलप किया जाएगा, बिकॉज नाउ दे रियलाइज कि वो बहुत ज़्यादा पिछड़े वर्ग के हैं, बहुत you know अंडर डेवलपिंग भी नहीं है, वहाँ पे कुछ हो ही नहीं रहा है, तो इसीलिए उसे डेवलप करने का काम किया जाएगा, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट स्कीम बनता है because this is the new scheme which is launch. आपसे बोल दिया जाएगा कि पीएम डिवाइन स्कीम जो है ये किससे रिलेटेड है, नॉर्थ ईस्ट, नॉर्थ या साउथ या वेस्ट, किससे रिलेटेड है, तो आपको याद रखना है नॉर्थ ईस्ट स्टेट से रिलेटेड है। इसका फुल फॉर्म ही यही है, prime minister development initiative for north east, ठीक है। तो दिस इज इट। ये पूरा का पूरा आपको बजट 2022-23 का एक्सप्लेन निचोड़ आपको यहाँ पे मिल गया। इसके बाहर एक भी एमसीक्यू नहीं आएगा। Please like the video, comment अगर आपको अच्छा लगा हो तो, share to the friends who are preparing for MNS 2022, and if you are new to this channel, subscribe to my channel for such an amazing videos. Thank you so much, keepsupporting.